हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है स्ट्रक्चर ऑफ न्यूरॉन, जिस पे हम पढ़ेंगे कि जो नर्व है, नर्व सेल या जिसको हम न्यूरॉन कहते हैं, उसका एक्चुअल या बेसिक स्ट्रक्चर क्या होता है। ठीक है, तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक कर लें ताकि आपको न्यू वीडियो की जो अपडेट है वो टाइम टू टाइम मिलती रहे। ठीक है, तो शुरू करते हैं हम टॉपिक स्ट्रक्चर ऑफ न्यूरॉन। अगर हम इसका थोड़ा बेसिक लें कि न्यूरॉन होता क्या है या जिसको हम दूसरा नर्व सेल कहते हैं, ये होता है structural and functional unit of the nervous system. ठीक है, जो नर्वस सिस्टम का बेसिक या फंडामेंटल जो यूनिट है वो को वो क्या होता है, वो है न्यूरॉन या जिसको हम कहते हैं क्या है, नर्व सेल। ठीक है, तो जब बहुत सारे आप कह सकते हो कि ये नर्व सेल्स मिलते हैं तो एक कम्प्लेक्स स्ट्रक्चर की फॉर्मेशन करते हैं, जिसको आप कह सकते हो कि नर्व्स की वहाँ पे क्या हो रही है, फॉर्मेशन हो रही है। तो ये जो कनेक्शन है ये इसलिए डेवलप होता है कि जो भी एक्सटर्नल स्टिमुलाई या कोई भी ऐसा आप कह सकते हो चेंज जो आपकी बॉडी से बाहर हो रहा है, तो किस तरह से आप उस चेंज को रिस्पॉन्ड करोगे। इसीलिए ये डिफरेंट तरह की जो नर्व्स होती हैं वो हमारे सेंसरी स्ट्रक्चर्स के साथ क्या होती हैं, कनेक्टेड होती हैं, और वही सेंसरी स्ट्रक्चर जो है वो एक एंड उसका नर्व का सेंसरी स्ट्रक्चर के साथ अटैच होगा और दूसरा जो एंड है वो हमारे ब्रेन के साथ अटैच होगा, जो हमें पूरा गाइड करके बताएगा कि जिस तरह का बाहर कोई चेंज हो रहा है हमें किस तरह से उस चेंज को रिस्पॉन्ड करना है। ठीक है, तो आप ये कह सकते हो कि जो नर्व सेल या न्यूरॉन है, जब ये एक ऑर्गेनाइज स्ट्रक्चर की फॉर्मेशन करते हैं तो एक नर्व की क्या होती है, फॉर्मेशन होती है। ठीक है, अब जो ये नर्व का स्ट्रक्चर है इस पे दो तरह के आप कह सकते हो कि जो नर्वस सिस्टम है इस पे आपके दो तरह के सेल्स क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। एक तो यही हो गए न्यूरॉन और दूसरे कौन से हो गए इनके सपोर्टिव सेल्स। ठीक है, सपोर्टिव सेल्स हम कह सकते हैं कि वो सेल्स होते हैं जो न्यूरॉन्स को आप कह सकते हो सपोर्ट और प्रोटेक्शन क्या करते हैं, प्रोवाइड करते हैं। हम इन सपोर्टिव सेल्स को दूसरा नाम क्या देते हैं, न्यूरोगेलिया या गेलियल सेल्स, जिनका ये फंक्शन होता है कि वो न्यूरॉन को सपोर्ट भी प्रोवाइड करें और प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करें।
जो सपोर्टिव सेल्स होते हैं वो जो हमने अभी पहले कह दिया कि उनको हम न्यूरोग्लिया या ग्लियल सेल्स कहते हैं, जिनका फंक्शन है कि वो सपोर्ट और प्रोटेक्ट करें न्यूरॉन को, और, और भी बहुत तरह के जो फंक्शंस होते हैं वो न्यूरोग्लिया सेल्स परफॉर्म करते हैं, ठीक है। अगर हम ब्रेन वेट की बात करें तो नियर अबाउट आप कह सकते हो कि 10 से जो, आ, 50 टाइम्स अगर हम ब्रेन का वेट करें तो ये न्यूरोग्लिया सेल्स ही होंगे जो ज़्यादातर हमारे आप कह सकते हो नर्वस सिस्टम में प्रेजेंट होंगे as compare to the neurons. मतलब न्यूरॉन सेल्स का नंबर थोड़ा कम होगा बट उनको, आ, सपोर्ट और उनको प्रोटेक्ट करने वाले जो सेल्स हैं, सपोर्टिंग सेल्स या न्यूरोग्लिया सेल्स या जिनको हम ग्लियल सेल्स कह रहे हैं, उनका नंबर और उनका वेट क्या होगा वो ब्रेन पे ज़्यादा होगा, ठीक है। देन अगर हम न्यूरॉन स्ट्रक्चर की बात करें तो न्यू-, जैसे आपको ये, आ, साइड पे स्ट्रक्चर नज़र आ रहा है, ये पूरे एक आप कह सकते हो न्यूरॉन का स्ट्रक्चर है। तीन पार्ट होते हैं न्यूरॉन के, आ, आप कह सकते हो न्यूरॉन के स्ट्रक्चर के या न्यूरॉन सेल के। एक होता है उनका, आ, सेल बॉडी का स्ट्रक्चर जो आपको यहाँ पे पर्पल कलर पे नज़र आ रहा है टॉप पर, एंड टू टाइप्स ऑफ क्या होती है इनके पास सेलुलर प्रोजेक्शंस, ठीक है। अगर हम ये चीज़ देखें जो हमने कहा कि ट-, थ्री पार्ट्स होते हैं, जो इसका ये वाला जो इसका, आ, पार्ट है ये इसका कहलाता है कौन सा, इसका सेल बॉडी का स्ट्रक्चर। और इस पे देखोगे एक स्ट्रक्चर आ रहा है यहाँ नीचे की तरफ, इसको हम कहेंगे एक्सॉन। और जो ये इसके ब्रांच लाइक स्ट्रक्चर्स ऊपर निकल रहे हैं इसको हम क्या कंसिडर करते हैं, डेंड्राइट्स, ठीक है। ये आप कह सकते हो कि वो स्ट्रक्चर्स होंगे जो न्यूरॉन के पार्ट में प्रेजेंट होंगे। तीन पार्ट्स होंगे न्यूरॉन के, एक हो गया उनका सेल बॉडी का स्ट्रक्चर, एक हो गया उनके डेंड्राइट्स और एक हो गया उसका जो एक्सॉन का स्ट्रक्चर, ठीक है। अब इस पे हम डिस्क्रिप्शन पे देखते हैं कि हमने क्या लिखा है। इस पे लिखा है three parts of a neuron, a cell body and two types of cellular projections, ठीक है। और सेलुलर प्रोजेक्शंस पार्ट हो गया एक तो डेंड्राइट का और एक कौन सा हो गया उसका एक्सॉन का, ठीक है। Cell body is called the neuron cell body और सोमा। जो ये सेल बॉडी का स्ट्रक्चर है इसको हम दूसरा नाम क्या देते हैं, सोमा कहते हैं, या हम इसको कहते हैं क्या, सेल बॉडी, ठीक है। अब जो सेल बॉडी है ये इसके अंदर आप कह सकते हैं कौन कौन से पार्ट्स प्रेजेंट होते हैं वो हम इसका आगे डिस्कस करते हैं। अभी हम सिंपल स्ट्रक्चर में ये देखते हैं कि, अ, जो न्यूरॉन के तीन पार्ट्स कौन से हैं। एक हमने बोलते हैं उसका सेल बॉडी का स्ट्रक्चर जो हमें यहाँ पे नज़र आ रहा है। देन उसके बाद सेकंड है one type of cellular projection is called a dendrite. Dendrite structure वो होगी जितने भी इसके आप कह सकते हो सेल बॉडी से जितने भी ये यहाँ पे आपको ये ब्रांच लाइक स्ट्रक्चर्स ऊपर की तरफ नज़र आ रहे हैं, ये सारे कौन कौन सा स्ट्रक्चर होगा इसका, डेंड्राइट का स्ट्रक्चर, जिसको हम कहते हैं कि ब्रांचिंग पार्ट ऑफ दी या cytoplasmic projections of the cell body, ठीक है। तो जो आप कह सकते हो थर्ड पार्ट है सेलुलर प्रोजेक्शन का, वो इनका कौन सा होगा, एक्सॉन वाला पार्ट। और एक्सॉन पार्ट कौन सा हो गया इनका, ये आप देख सकते हो कि जितना भी इसका ये लॉन्ग पार्ट ये आपको नज़र आ रहा है, ये कौन सा इसका एक्सॉन वाला पार्ट है। एक्चुअली ये भी एक क्या है, सेलुलर प्रोजेक्शन है जो सेल बॉडी से नीचे की तरफ क्या हो रही है, प्रोजेक्ट हो रही है, ठीक है। और जो इस एक्सॉन है इसका जो डायमीटर होगा वो ऑलमोस्ट कैसा होता है, यूनिफॉर्म होता है, बट जो इनकी लेंथ होती है वो इनकी वेरी करती है। आप कह सकते हो कि वन मिलीमीटर टू वन मीटर तक इनकी लेंथ क्या कर सकती है, वेरी कर सकती है, ठीक है। देन न्यूरॉन सेल बॉडी, जो हमने पीछे देखा कि जो न्यूरॉन के तीन पार्ट्स होते हैं, अब हम वन बाय वन उनको थोड़ा डिटेल पे देखेंगे कि उनका स्ट्रक्चर क्या है। जैसे अगर हम फर्स्ट पार्ट लें न्यूरॉन का, जो है इसका सेल बॉडी, वो किस तरह से बना होगा और उसका क्या स्ट्रक्चर होगा। अब हमने सिंपल न्यूरॉन का वही पार्ट इस डायग्राम पे जैसे स्लाइड पे दिखा रहे हैं, जो सिंपली इसका सेल बॉडी और सेल बॉडी के साथ जो एसोसिएटेड इसके डेंड्राइट के स्ट्रक्चर हैं वही हम इस वीडियो पे जैसे स्लाइड पे अभी नज़र आ रहे हैं, ठीक है। तो हम देखते हैं कि क्या है। इसने कहा कि neuron cell body contains a single relatively large and centrally located nucleus with a prominent nucleolus, ठीक है। अगर आप यहाँ वीडियो पे आप देखोगे तो आपको यहाँ पे नज़र आएगा कि बिल्कुल सेंट्रली लोकेटेड आपको ये एक लार्ज स्ट्रक्चर नज़र आ रहा है जिसको हम कह रहे हैं न्यूक्लियस, और न्यूक्लियस के अंदर ही जो छोटा स्पॉट आपको नज़र आ रहा है ये कौन सा होगा इसका, न्यूक्लियोलस का स्ट्रक्चर, ठीक है। देन उसके अलावा और सेल बॉडी के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, rough endoplasmic reticulum, Golgi apparatus का structure, then large numbers of आप कह सकते हो mitochondria and other small organelles इनके पास क्या होंगी, प्रेजेंट होंगी, ठीक है। देन उसके अलावा large numbers of intermediate filaments और माइक्रोट्यूब्यूल्स के बंडल्स भी इनके पास क्या होंगे, प्रेजेंट होंगे, जिसका ये फंक्शन होता है कि वो इसके अंदर साइटोप्लाज्म्स को क्या करें, अच्छे ढंग से ऑर्गेनाइज करें। उसके अलावा इनके पास एक नेजल बॉडीज प्रेजेंट होती हैं। नेजल बॉडीज हम इसलिए कहते हैं कि जब हम इसको नेजल स्टेन से इसको स्टेन करते हैं या इसको कलर करते हैं तो वहाँ पे हमें एक डार्क स्टेन लाइक स्ट्रक्चर नज़र आता है जिसको हम कहते हैं नेजल बॉडीज।
वो एक्चुअल में क्या होती है, वो होती है इनकी क्या रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। नेजल बॉडी को आप कह सकते हो कि ये क्या होती है, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जिनका यहाँ पे मेन फंक्शन क्या होता है कि वो प्राइमरी साइट होती है किसकी, प्रोटीन सिंथेसिस की इन न्यूरॉन, क्योंकि इस सेल बॉडी के स्ट्रक्चर पे इनको लार्ज नंबर्स ऑफ प्रोटीन की क्या होती है, क्या करनी होती है, फॉर्मेशन करनी होती है। तो यही रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम या जिसको हम नेजल बॉडीज कह रहे हैं, वो यहाँ पे large number of protein synthesis के प्रोसेस में इनका रोल प्ले करती है, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट इसका कौन सा आ जाता है, डेंड्राइट का, जो हमने पहले कहा था कि वो इनका सेल बॉडी के ही क्या है, साइटोप्लाज्मिक एक्सटेंशन। आप देख सकते हो कि जो अगर ये सेल बॉडी का ही स्ट्रक्चर यहाँ से क्या कर रहा है, आगे की तरफ वो ब्रांच लाइक या ट्री लाइक स्ट्रक्चर्स की वो क्या कर रहे हैं, यहाँ पे वो फॉर्मेशन कर रहे हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं इसकी डिस्क्रिप्शन क्या है। ये कह रहा है कि dendrites are short often highly branched cytoplasmic extension that are tapered from their bases at the neuron cell body to their tips, ठीक है। मतलब ये ये कह रहे हैं कि डेंड्राइट्स इनके काफ़ी शॉर्ट और हाईली ब्रांच स्ट्रक्चर, जैसे आप नजर है जैसे ट्री की ब्रांच होती है, इस तरह की इनकी क्या होती है, ब्रांच प्रेजेंट होती है सेल बॉडीज़ के ऊपर, और इनको हम कहते हैं साइटोप्लाज्मिक एक्सटेंशंस। और जो इनका बेस होता है वो थोड़ा ब्रॉड होता है, और जैसे जैसे सेल बॉडी से आगे की तरफ चलती हैं तो इनका जो स्ट्रक्चर होता है वो बिल्कुल आप कह सकते हो नैरो और जो बिल्कुल आप कह सकते हो डायमीटर पे वो कम होना शुरू हो जाता है, ठीक है। अब many dendra dendra dendrite surfaces have small extension. अब बहुत सारा इनका ऐसा ये जो ब्रांचेस हैं इनके ऊपर क्या प्रेजेंट होते हैं, स्मॉल स्पाइंस, ठीक है, छोटे छोटे से एलिवेशंस प्रेजेंट होते हैं जिनको हम कंसिडर करते हैं स्पाइंस। इन स्पाइंस का ये फंक्शन होता है कि जब एक न्यूरॉन का डेंड्राइट जब किसी लास्ट आगे वाले आप कह सकते हो न्यूरॉन के आप कह सकते हो एंड वाले पार्ट के साथ जब वो कनेक्शन डेवलप करता है तो यही डेंड्राइट के स्पाइन जो है वो नेक्स्ट वाले न्यूरॉन के आप कह सकते हो कि स्ट्रक्चर के साथ क्या करते हैं, कनेक्शन वो डेवलप करते हैं, ठीक है। जैसे हमने यहाँ पे लिखा भी है कि many dendrite surface of small extensions called dendritic spines where axons of other neurons form synapses with the dendrites, ठीक है। मतलब जहाँ पे ये एक न्यूरॉन का पूरा स्ट्रक्चर खत्म होगा तो जब यही स्ट्रक्चर किसी दूसरे न्यूरॉन के साथ आप लिंक करेगा तो जो नेक्स्ट वाले न्यूरॉन का जो पार्ट होगा एक्सॉन वो इसी के फर्स्ट वाले न्यूरॉन के डेंड्राइट के साथ ही क्या करेगा, वो कनेक्शन डेवलप करेगा, ठीक है। मतलब कि एंड पॉइंट ऑफ दी जो फर्स्ट न्यूरॉन होगा वो beginning point of the second neuron के साथ क्या करेगा, कनेक्शन डेवलप करेगा। और वो कनेक्शंस कहाँ पे डेवलप होते हैं, इनके डेंड्राइटिक स्पाइंस पे, ठीक है। और डेंड्राइट का क्या फंक्शन होता है कि वो या तो स्टिमुलस को रिसीव करे डायरेक्टली फ्रॉम द इन्वायरमेंट, या वो किसी दूसरे न्यूरॉन से भी क्या कर सकता है, किसी सिग्नल को रिसीव कर सकते हैं। मतलब डेंड्राइट जो ब्रांच लाइक स्ट्रक्चर्स हैं इनका जस्ट ये फंक्शन होता है कि वो सिग्नल को रिसीव करे या तो डायरेक्टली फ्रॉम द इन्वायरमेंट या किससे कि जब वो किसी दूसरे न्यूरॉन के साथ अटैच्ड है तो वहाँ से सिग्नल को वो रिसीव करके उस सिग्नल को या उस रिस्पॉन्स को उसको आगे की तरफ वो क्या करें, ट्रांसमिट करें, ठीक है। देन जो लास्ट पार्ट इसका कौन सा आ जाता है, वो आ जाता है इसका एक्सॉन वाला पार्ट। और एक्सॉन वाला पार्ट इनका हम जैसे यहाँ दिखा रहे हैं, अब कौन सा है कि जो लास्ट वाला इसका भी काफ़ी लॉन्ग एक आप कह सकते हो फिलामेंट लाइक जो स्ट्रक्चर है वो कौन सा होगा इसका एक्सॉन का स्ट्रक्चर, ठीक है। अब एक्सॉन के स्ट्रक्चर पे वो आ, क्या डिस्क्रिप्शन दे रहा है, वो ये क्या वो कह रहा है in most neurons a single axon arises from a cone shaped area of the neuron cell body called the axon hillock, ठीक है। जो एक्सॉन का स्ट्रक्चर वो कहाँ से शुरू हो रहा है कि जहाँ पे आप देख सकते हो कि जो ये इसका सेल बॉडी का ये कोन लाइक एक स्ट्रक्चर की क्या हो रही है, फॉर्मेशन हो रही है। जैसे ये इसका कोन लाइक स्ट्रक्चर यहाँ से आप कह सकते हो कोन लाइक एक फनल लाइक स्ट्रक्चर बन रहा है, वहीं से जस्ट आगे पूरे एक सेम डायामीटर पे एक पूरा एक लॉन्ग फाइबर की क्या हो रही है, ये एक लॉन्ग स्ट्रक्चर की क्या हो रही है, फॉर्मेशन हो रही है, ठीक है। और सेल बॉडी जहाँ पे आप कह सकते हो एक कोन लाइक स्ट्रक्चर की फॉर्मेशन करी है, उस पार्ट को हम क्या नाम दे रहे हैं, एक्सॉन हेलॉक, ठीक है। और इसी एक्सॉन हेलॉक के आगे ही आप कह सकते हो कि क्या शुरू हो जाता है, पूरा एक्सॉन का एक, एक सेम डायामीटर वाला पूरा एक उसका स्ट्रक्चर शुरू हो जाएगा, ठीक है। और इसी एक्सॉन हिलॉक पे इसको आप कह सकते हो इनिशियल सेगमेंट भी है, क्योंकि यहीं से आप कह सकते हो कि सेल बॉडी से वो क्या रिसीव करेगा सिग्नल, और पूरे अपनी इस लेंथ पे उसको क्या करेगा, ट्रांसमिट करेगा टूवर्ड्स द आप कह सकते हो एंड ऑफ द एक्सॉन, ताकि वो एंड पे पहुंच के वो सिग्नल किसी दूसरे आगे वाले जो न्यूरॉन है उसको वो ट्रांसमिट कर सके, जो उस पर वो ट्रांसफ़र कर सके, ठीक है। देन फिर आप यहाँ पे ये देख सकते हो कि an axon can remain as a single structure और can branch to form collateral axon और साइड ब्रांचेस, ठीक है। या तो एक्सॉन का जो स्ट्रक्चर होगा वो बिल्कुल आप कह सकते हो कि सिंगल होगा, कोई ब्रांच नहीं होगी, और कुछ ऐसे एक्सॉन होंगे जिनके पास उनकी लेटरल ब्रांच का भी क्या होगा वहाँ पे फॉर्मेशन होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। बहुत सारे ऐसे एक्सॉन जिनकी कोई ब्रांच नहीं होगी वो बिल्कुल स्ट्रेट रहेंगे, और बहुत सारे ऐसे भी एक्सॉन होंगे जिनके मिड में से एक लेटरल एक्सटेंशन निकलेगी जो उसका एक ब्रांच का क्या होगा, उसका एक पार्ट होगा, ठीक है। फिर हमने बोला है the cytoplasm of an axon is sometimes called the axoplasm. जो इस एक्सॉन का जो साइटोप्लाज्म होगा उसको हम नाम देते हैं एक्सोप्लाज्म, और जो उसको कवर करेगा, जो उसको जो आप कह सकते हो कवरिंग प्रोवाइड करेगा जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन, उसको हम क्या नाम देंगे, एक्सोलेमा, मतलब न्यूरॉन के एक्सॉन का जो साइटोप्लाज्म होगा उसको हम कहेंगे एक्सोप्लाज्म, और जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगी एक्सॉन की उसको हम क्या नाम देंगे, एक्सोलैमिना, ठीक है। फिर क्या है, the axolemma is surrounded by oligodendrocytes in the central nervous system and by the Schwann cells in the peripheral nervous system, ठीक है। जो ओलिगोडेंड्रोसाइट्स है इसको हम क्या सकते हैं, सपोर्टिंग सेल। अगर ये न्यूरॉन का जो स्ट्रक्चर है अगर ये प्रेजेंट होगा सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे तो इसको कवरिंग प्रोवाइड करने के लिए वहाँ पे ओलिगोडेंड्रोसाइट सेल्स क्या होंगे, प्रेजेंट होंगे, ठीक है। बट जब यही न्यूरॉन जो होगा वो प्रेजेंट होगा पेरिफेरल नर्वस सिस्टम पे तो इस एक्सॉन की कवरिंग के लिए वहाँ पे ओलिगोडेंड्रोसाइट सेल्स नहीं, वहाँ पे क्या प्रेजेंट होंगे, शेवान सेल्स, ठीक है। ये मतलब कि अलग-अलग न्यूरॉन की लोकेशंस पे एक्सॉन की अलग-अलग तरह की कवरिंग होती है। अगर वो सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे होगा तो एक्सॉन को कवर करने के लिए वहाँ पे ओलिगोडेंड्रोसाइट सेल्स प्रेजेंट होंगे, और जब वही आप कैसे न्यूरॉन का स्ट्रक्चर पेरिफेरल नर्वस सिस्टम पे प्रेजेंट होगा तो उसको एक्सॉन वाले पार्ट को कवरिंग करने के लिए वहाँ पे शेवन सेल्स के होंगे, प्रेजेंट होंगे। देन आगे क्या रहा है कि most axons in higher animals are sheath in Schwann cells, ठीक है। अब जो एक्चुअली हम क्या कहते हैं कि जो न्यूरॉन है वो दो तरह के हो सकते हैं on the basis of the presence of the sheath. Sheath मतलब कवरिंग की, एक्सॉन के बाहर अगर किसी तरह की कोई कवरिंग प्रेजेंट है तो उसके बेसिस पे दो तरह के क्या होते हैं न्यूरॉन। जिनके पास तो कवरिंग प्रेजेंट है उनको हम कहते हैं क्या, माइलिनेटेड न्यूरॉन्स, और जिनके पास वो कवरिंग प्रेजेंट नहीं होती उनको हम कहते हैं क्या, नॉन माइलिनेटेड या अनमाइलिनेटेड न्यूरॉन, ठीक है। इस पे आप क्या आ रहा है कि जो जिनके पास तो ये कवरिंग प्रेजेंट होगी वो कवरिंग मोस्टली किस चीज़ से बनी होती है, इनके शेवन सेल्स से, और शेवन सेल्स की वहाँ पे मल्टीपल लेयर्स पे क्या होती है, कवरिंग प्रेजेंट होती है जो उनके एक्सॉन को क्या करती है, कवर करके रखती है, ठीक है। और ये कह रहा है कि in unmyelinated nerves Schwann cells encircle the axon once, जहाँ पे हमने कहा कि जहाँ ऐसा एक्सॉन, जो ऐसा नर्व कि न्यूरॉन जिसके एक्सॉन पे किसी तरह की कोई कवरिंग प्रेजेंट नहीं है, वहाँ पे शेवन सेल्स की सिंपल एक सिंगल लेयर पे आप कह सकते हो कि क्या होगी, कवरिंग प्रेजेंट होगी। और ऐसे एक्सॉन जो ऐसे न्यूरॉन के एक्सॉन जो क्या है, माइलिनेटेड है, उनके पास क्या होगा, लार्ज नंबर्स ऑफ जो आप कह सकते हो लार्ज जो आप कहते हो शेवन सेल्स की लेयरिंग प्रेजेंट होगी जो चारों तरफ से आप उसको कह सकते हो एक्सॉन को क्या करेगी, मैनी टाइम्स क्या करेगी, उसको कवर करेगी, और एक मोटी काफ़ी थिक लाइक कवरिंग जो शीथ उसके एक्सॉन के चारों तरफ क्या हो जाएगी, प्रेजेंट हो जाएगी, ठीक है। जिसका ये फंक्शन होता है कि जो माइलिन शीथ है ये एक्चुअली क्या होता है, फैटी इन नेचर होगी, और फैटी का ये काम होता है कि वो एक इंसुलेटर की काम करेगा, इंसुलेशन की तरह काम करेगा कि जो भी सिग्नल उसके एक्सॉन के आप कह रहे हैं एक्सॉन से जो क्रॉस करेगा।
वो वहाँ से लॉस नहीं होगा। सेम स्ट्रेंथ पे आप कह सकते हो कि जैसे वो एक्सॉन हिलॉक से एक्सॉन वाले पार्ट पे एंटर हुआ तो लास्ट एक्सॉन के एंड तक सेम स्ट्रेंथ पे आप कह सकते हो कि वो आगे की तरफ ट्रांसमिट करेगा, ठीक है। और दूसरा डिफरेंस हम ये भी कह सकते हैं कि जो माइलिनेटेड न्यूरॉन होते हैं, मतलब जिनके एक्सॉन के चारों तरफ कवरिंग प्रेजेंट होती है, उस पर जो कंडक्शन होती है आप कह सकते हो सिग्नल की, वो काफ़ी ज़्यादा क्या होती है, फास्ट होती है, मतलब काफ़ी तेज़ी से वहाँ से सिग्नल पास हो जाएगा। या आप ये कह सकते हो कि कोई भी स्टिमुलस को हम बड़ी जल्दी क्या करेंगे, रिस्पॉन्ड करेंगे। और जो अनमाइलिनेटेड न्यूरॉन होंगे उन पे जो कंडक्शन ऑफ आपके साथ इम्पल्स होती है वो काफ़ी क्या होगी, स्लो डाउन होगी, मतलब कि हम उनको अगर रिस्पॉन्ड करना चाहेंगे तो हमें ज़्यादा टाइम लगेगा किसी भी एक्सटर्नल स्टिमुलाई को रिस्पॉन्ड करने में। वो इसलिए होता है क्योंकि जो माइलिन शीथ है यहाँ पे जो सिग्नल है वो काफ़ी तेज़ी से चलेगा और अनमाइलिनेटेड न्यूरॉन पे सिग्नल जो होगा वो काफ़ी बिल्कुल स्लो डाउन होके चलेगा, ठीक है। अब जो हम कह रहे हैं कि एक्सॉन के चारों तरफ एक शेवन सेल्स काफ़ी मोटी एक थिक एक लेयर की फॉर्मेशन कर देगा, बट वो भी जो शीथ है जो कवरिंग है वो भी पूरी तरह से एक्सॉन को कवर नहीं करती, कुछ जगह पे वो शीथ क्या होती है, एब्सेंट होती है, और जिन पार्ट्स पे वो शीथ क्या होती है, एब्सेंट होती है, उस पार्ट को हम क्या नाम देते हैं, उस पार्ट को हम नाम देते हैं नोड ऑफ रनवी, ठीक है। आप यहाँ पे डायग्राम पे भी आप देख सकते हो कि ये ऐसा पार्ट होगा जहाँ पे जो शेवन सेल्स की मोटी थिक कवरिंग है वो यहाँ पे क्या होती है, एब्सेंट होती है, और इसलिए यहाँ पे क्या होता है कि जो भी सिग्नल है वो पूरे एक्सॉन पे इसकी लेंथ के लेंथ के बराबर ना चलते हुए वो इस तरह से जंप करते हुए क्या करते हैं, आगे की तरफ चलता है। इसलिए जो माइलिनेटेड न्यूरॉन है उन पे कंडक्शन जो होती है इम्पल्स की वो काफ़ी तेज़ होती है क्योंकि वो जंप से आगे की तरफ चलता है, और जो अनमाइलिनेटेड है वहाँ पे पूरी ही लेंथ के अकॉर्डिंग जो सिग्नल होगा वो क्या करेगा, आगे की तरफ वो मूव करता है, ठीक है।
इस पिक्चर में आप देख सकते हैं ये है इसका माइलिनेटेड न्यूरॉन, जिस पे आप देख सकते हो जो कंडक्शन ऑफ इम्पल्स है वो कितनी तेज़ी से चल रही है, और ये है नॉन माइलिनेटेड न्यूरॉन जिस पे आप देख सकते हो जो कंडक्शन ऑफ इम्पल्स है वो कितनी स्लो डाउन से इस एक्सॉन वाले पार्ट से आगे की तरफ वो चल रही है।
तो ये कारण रहता है कि जो आप कह सकते हो कि माइलिनेटेड न्यूरॉन है उस पर कंडक्शन ऑफ जो इम्पल्स है वो काफ़ी तेज़ होती है क्योंकि वो जंप करते हुए आगे की तरफ चलता है, और जो अनमाइलिनेटेड वहाँ पे पूरे एक्सॉन की लेंथ को कवर करते हुए वो आगे की तरफ चलता है, ठीक है। फिर जो लास्ट पार्ट आता है एक्सॉन का, जहाँ पे आके ये पूरी लेंथ इसकी ख़त्म होती है, वहाँ पे फिर फर्दर एक ब्रांच लाइक स्ट्रक्चर्स की क्या होती है, फॉर्मेशन होती है, और एंड वाले पार्ट इनके काफ़ी क्या होते हैं, स्वॉलन मोटे होते हैं, और इसी पार्ट को हम क्या नाम देते हैं, प्री सिनेप्टिक टर्मिनल, मतलब जहाँ पे आके एक्सॉन का क्या हो रहा है, एंड हो रहा है, ठीक है। और इसी प्री सिनेप्टिक टर्मिनल्स पे प्रेजेंट होते हैं केमिकल, आप कह सकते हो ट्रांसमीटर, जिसको हम कहते हैं कि न्यूरोट्रांसमीटर, जो क्या करेंगे कि जो सिग्नल यहाँ से पूरा आप कह सकते हो कि यहाँ एंड पार्ट तक वो आप कह सकते हो पहुँचा, अब ये न्यूरॉन आगे वाले न्यूरॉन पे वो सिग्नल कैसे ट्रांसमिट करेगा, इन्हीं केमिकल आप कह सकते हो कि जो यहाँ पे मीडिएटर या न्यूरोट्रांसमीटर होंगे वो यहाँ से रिलीज होके नेक्स्ट वाले न्यूरॉन के डेंड्राइट के साथ अटैच होंगे, तो वो जो सिग्नल होगा वो एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन पे क्या कर जाएगा, वो ट्रांसमिट कर जाएगा। और इसी तरह से जो है हर एक न्यूरॉन से जो सिग्नल है वो ट्रांसमिट होगा, तब तक होता रहेगा जब तक वो एंड पॉइंट अपने ब्रेन तक नहीं पहुँच जाता, और वहाँ से उस सिग्नल को आप कह सकते हो कि वो रिस्पॉन्ड करेगा कि जो स्टिमुलाई जो, जो सिग्नल ब्रेन तक पहुँचा है वो फिर उसको आप कह सकते हो कि एनालाइज करेगा कि हमें उस सिग्नल जो स्टिमुलाई को किस तरह से रिस्पॉन्ड करना है, ठीक है। तो ये था इसका आज का सिंपल सा एक टॉपिक स्ट्रक्चर ऑफ न्यूरॉन, जिस पे हमने देखा कि न्यूरॉन के तीन पार्ट्स होते हैं, एक हो गया उसका सेल बॉडी, एक हो गया उसका डेंड्राइट और एक हो गया उसका एक्सॉन वाला पार्ट, ठीक है। सेल बॉडी का सिंपल काम है कि जो वो डेंड्राइट से सिग्नल को रिसीव करे और पास ऑन कर दे किसको, एक्सॉन वाले पार्ट को। और एक्सॉन जो है उसमें दो तरह की कवरिंग देखने को मिल सकती है, अगर तो वो माइलिनेटेड का एक्सॉन का पार्ट है तो उस पर काफ़ी मोटी थिक लेयर प्रेजेंट होगी माइलिन शीथ की, जो बनाएँगे उनके शेवन सेल्स, जिन पे क्या होगा कंडक्शन ऑफ स्पीड हो जो होगी न्यूरॉन की वो सॉरी कंडक्शन ऑफ जो इम्पल्स होगा वो काफ़ी फास्ट होगा, और जिन पे वो शीथ एब्सेंट होगी जैसे in case of unmyelinated neuron तो उन पे जो कंडक्शन होगा वो काफ़ी क्या होगा, स्लो डाउन होगा, ठीक है। तो सेकंड जो इनके सेल्स रहेंगे न्यूरोग्लिया, जिनको हम कह रहे हैं सपोर्टिंग सेल्स, उनके भी फोर से फाइव टाइप्स हैं, उनको हम नेक्स्ट वीडियो में क्या करेंगे, कवर करेंगे, ठीक है। इस वीडियो में हमने सिंपल नर्वस सिस्टम के एक सेल की बात की जो है न्यूरॉन या नर्व सेल। सेकंड वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो इसका सेकंड सेल होता है सपोर्टिंग सेल, उसको वहाँ पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो, और प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.